हेलो एवरीवन, नींबू का रायता। हम नींबू के रायते की रेसिपी लाए हैं और बहुत ही टेस्टी और जायकेदार होता है नींबू का रायता, बहुत ही अच्छा लगता है और झटपट बन के तैयार हो जाता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। 200 ग्राम नींबू लिए हमने, इनका रस निकाल लिया है। अब रस को हम छान लेंगे, इसमें जो बीजे वगैरह हैं वो निकल जाएंगे। ये हमने छन्नी ली है और इसमें हम रस को छान रहे हैं। बहुत ही स्वादिष्ट होता है और झटपट बन के तैयार हो जाता है, चाहे जब बना के खा लीजिए आप। और ये देखिए हमने छान लिया है और बस इसके बीज निकाल दिए हैं अलग से। और अब इसमें हम दो टेबल स्पून शक्कर डाल रहे हैं। ये तो ज़रूरी है 200 ग्राम नींबू के रस में ये हमने शक्कर डाल दी दो टेबल स्पून और काला नमक एक चम्मच, मतलब टी स्पून पूरा भर के डाला है। और ये हमने डाला है पुदीने का पाउडर, पिसा बारीक पिसा हुआ है ये ये डाल दिया है। और ये भुना हुआ जीरा पाउडर ये दो टीस्पून डाला है। इसको मिला लेंगे अच्छी तरह से, शक्कर भी अच्छी तरह से घुल जाए। और ये मिर्ची डाली है, छोटी चम्मच डाली है एक मिर्ची का पाउडर, और काली मिर्ची एक चम्मच डाल दी है, बारीक पीसी हुई डाली है। और इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे, शक्कर पूरी अच्छी तरह से घुल जानी चाहिए। आप हमारे चैनल Veggie India पर नए हैं तो Subscribe ज़रूर करिए। और ये देखिए हमने मिला लिया है सबको। अब पानी डाल रहे हैं, कम से कम दो ग्लास पानी डालेंगे इसमें। इसमें पानी डाल दिया है और शक्कर पूरी अच्छी तरह से घुल जाए। और ये सारे जो सूखे मसाले डाले हैं और ये भी मिल जाएंगे अच्छी तरह से। इस तरह से हमने चला लिया है, दो मिनट तक चलाया। और सौ ग्राम बूंदी ली है हमने और ये बूंदी डाल दी है इसमें और इसको चला लेंगे अच्छी तरह से। और दो मिनट तक, दो तीन मिनट तक इस तरह से ही रखेंगे, जब तक बूंदी में अंदर मसाला मिल जाएगा, रस मिल जाएगा अच्छी तरह से, फिर परोसेंगे इसको। पूड़ी के साथ, कचौड़ी के साथ, पकौड़ी के साथ बहुत अच्छा लगता है। चीले के साथ खाइए और झटपट बन के तैयार हो जाता है। हाजमेदार तो होता ही है और फ़ायदा भी करता है, टेस्टी बहुत होता है। बस ये आनंद लीजिए आप, पकौड़ी के साथ बना के खाइए। पकौड़ी में डाल के आपको हमारे नींबू के जो रायता बनाया उसकी रेसिपी पसंद आए तो आप कमेंट्स ज़रूर करिए।